नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिकू पाल और आप देख रहे हैं सेवन फेज मिकू पाल। प्रदेश के सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, आज हम लोगों के ऊपर एक संकट, बड़ी विपत आई हुई है और ये माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा बार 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 अब मतलब जो हम लोगों को सातवें चरण शिक्षक बहाली बीपीएससी के थ्रू लिया जा रहा है, उसमें छेड़छाड़ किया जा रहा है। और अभी इस वक्त एक सबसे बड़ी खबर और हम लोगों के लिए सबसे बड़ी चिंता का विषय बना हुआ है डोमिसाइल को समाप्त होना, यानी किसी भी राज्य के जो मतलब बच्चे हैं अब इसमें आवेदन कर सकेंगे और इनके लिए एकजुट होकर के हम सभी को लड़ना पड़ेगा। मानते हैं कि हमारी जो आपसी मतभेद है उसको अब एक प्लेटफॉर्म पर ला करके, समन्वय बैठा करके और एक साथ लड़ना पड़ेगा। अगर ओपेरिंग वाले को कहीं ना कहीं मिला मौका है तो ओपेरिंग वाले से हमें कोई दिक्कत नहीं है। ओपेरिंग वाले हमारे बिहारी हैं और हमारे भाई हैं और उनके लिए दो दो कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, या तो एक सीटेट निकालना पड़ेगा और दूसरा बीपीएससी में क्वालिफाई होना होगा। तो उनके पास दो दो चीज़ें हैं और दो दो चीज़ों को लेकर के एक तो कठिनाई का सामना वो लोग पहले से कर रहे हैं और दूसरी चीज़ यदि डोमिसाइल हटा दिया तो कटअप हम लोग का भी बढ़ेगा और आपका बढ़ेगा। इसीलिए मैं निवेदन करता हूँ कि जो ओपेरिंग वाले साथी हैं, एक बहुत जल्द आंदोलन की घोषणा किया जाएगा और आप लोगों को सौ परसेंट उसमें मतलब भागीदारी सुनिश्चित करना होगा। हमारी और आपके बीच में जो आपसी मतलब मतभेद है, उस मतभेद को समाप्त करते हुए मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि हम सब बिहारी भाई हैं और इस संकट के घड़ी में हम लोग मिल करके एक साथ लड़ाई लड़ेंगे। मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा कि कटअप बढ़ेगा तो ना आपके लिए अच्छा होगा, ना हमारे लिए अच्छा होगा और ना बिहार के ये हित में होगा। और डोमिसाइल हटाना कहाँ तक उचित है? जो अदर राज्य में जाते हैं तो डोमिसाइल लगा रहता है पहले से, पर बिहार के मतलब ये घटना जो अभी घट रहा है, ये कहीं ना कहीं मणिपुर को इशारा कर रहा है कि जो मणिपुर तप रहा है वैसे ही बिहार को एक बार तपाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ की नोता नेता मंडली जो है वो दोगले हो गए हैं, इन पर किसी प्रकार का भरोसा नहीं किया जा सकता है। ये चुतियापंथी की सारी सीमा पार कर चुके हैं। अरे हम लोगों में आपसी मतभेद अगर है तो शिक्षक बनने के लिए है, न कि दूसरे राज्य के आए और मजा मारे। तो हम आज ये कह रहे हैं कि जो भी हमारे भाई हैं, जो पेरिंग वाले हैं, उनको हम लोग एक लाख एक साथ लेकर के चलेंगे, चाहे उनकी संख्या एक लाख हो, पचास हज़ार हो या जितनी भी हो, वो बिहार के हैं और हमारे भाई हैं। हमारी आपसी मतभेद आपस में ख़त्म करते हुए बस इतना ही कहना चाहेंगे कि आप लोग भी अपना सौ परसेंट जो है वो साथ दें और मिलजुल करके लड़ा जाएगा इस लड़ाई को। आप इस वीडियो को जरूर शेयर करें और बहुत जल्द हम लोग पटना के धरती पर एक बहुत बड़ा आंदोलन करेंगे और मुख्यमंत्री जी का जो ये प्रधानमंत्री के सपना बनने का है ना, इसको चूर चूर कर दिया जाएगा। तो साथ ही आप लोग कितना सपोर्ट दीजिएगा, कमेंट कर जरूर बताइएगा। और बस मैं ये कहूँगा आप लोगों से कि निगेटिव कमेंट नहीं कीजिए, अब एक साथ मिल करके लड़ाई लड़ेंगे और इस लड़ाई में आप लोगों को मैं आहूत कर रहा हूँ, आइए आप लोग भी और हृदय के सच्चे दिल से, कहीं कोई द्वेष नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप लोग अपने पक्ष के लिए लड़ रहे हैं, हम लोग अपने लिए लड़ रहे थे कटअप के लिए, लेकिन यहाँ अब कोई कटअप की बात ही नहीं रहेगी। बिहार के अंदर शिक्षक बने तो केवल बिहारी बने, चाहे कोई भी बने, और आप लोगों के लिए भी ये दोहरी स्थिति हो गई है। इसलिए मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि बहुत जल्द आंदोलन को रूपरेखा तैयार किया जाएगा, आप लोग इसमें जरूर भाग लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आगे अपडेट दिया जाए।